मध्यप्रदेश की राजधानी भुपाल के बग्रोदा पठार इंडस्ट्रियल एरिया में गुजरात ETS और NCB द्वारा छापेमारी में 1814 करोर की MD ड्रग पकरे जानी के बाद सियासत सुरू हो गई है मध्यप्रदेश कॉंग्रेस के सभी बरे नेता मामली को लेकर सरकार पर हमलावर हो गए हैं PCC चीफ जीतु पटवारी ने प्रदेश कारियाले में प्रेस कंफरेंस कर सरकार पर कई बरे आरोप लगाए हैं जिस पर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा का बयान सामने आ रहे हैं वीडी शर्मा ने कहा कि मध्यप्रदेश और गुजरात के पुलिस के सैयोक्त कारवाई के अंदर इतने बरे नशे की कारुबार को ट्रेस किया गया नशे की तरफ में जाने से लाखों युवाओं को बचाया हैं मैं कॉंग्रिस के नेताओं से पूछना चाहता हूँ कि आप जूट और कपट की राज़नीती करके मध्यप्रदेश पुलिस का मनुबल तोड़ना चाहते हैं जीतु पटवारी को किस ने बताया कि मध्यप्रदेश पुलिस को मामली की जानकारी नहीं थी कॉंग्रिस मध्यप्रदेश का अपमान करने की कोशिश कर रही है खूपिया तंत्र ने इतने बरे रैकेट को ट्रेस किया है आरोपी का बीजपी से कोई लेना देना नहीं है किया आज मुक्षमंद्री डाक्टर महान याजब के नेत्रतुमें गंभीरता के साथ संवेजदन्शीता के साथ आज कानून विवस्था पर सुर्थ कारवाई करने का काम कीसे ने किया है तो यह इंटेलिएंस फिल्वर नहीं है यह इंटेलिएंस है कि आपके जैसे लोगों को या आपके जैसे परवर्थी के लोगों को यह चीजें जानकारी में नहीं आई इसलिए ऑपरेशन सपल हुआ नहीं तो पता नहीं क्या होता आपके जैसे लोग तो ही काम करते हैं मैं गंभीरता के साथ कहता हूँ और आप ट्विट कर रहें इनका जवाब दीजिए पर मैं यह नहीं हमानता हूं कि यह जो करते वह भी ऐसा करेंगे मैं नहीं इस बात का समरतक नहीं हूं हम इन चीज़ों को कभी समर्थन नहीं करते, मैं प्रदेश का अध्यक्षू, मुझे कोई मिलने आता हैं, दस्वार सोचता हूं कि कौन आदमी है, हमारे नेताओं को सब को ये ध्यान रखने की जरुवत होती है, हम रखते भी है, पर कभी-कभी मनुष्य होने के नाते से, कित प्रदार निता हैं